फिल्म दंगल में aamirkhan की छोटी बेटी यानी बबीता फोगाट का रोल निभाने वाली एक्ट्रेस सुहानी भटनागर का निधन हो गया। 19 की उम्र में उन्होंने दुनिया को अलविदा कहा। सुहानी भटनागर के निधन की खबर से परिवार और दोस्त ही नहीं, पूरी फिल्म इंडस्ट्री शौक में है। एक्ट्रेस ने छोटी सी जिंदगी में बड़े सपने देखे थे, लेकिन उन्हें पूरा नहीं कर सकी और दुनिया को अलविदा कह गई। सुहानी भटनागर बॉलीवुड की मशहूर चाइल्ड आर्टिस्ट थी। उन्होंने साल 2016 में आई सुपर ब्लॉकबस्टर फिल्म दंगल में छोटी बबीता का रोल प्ले किया था। उन्होंने कई टीवी एड्स में भी काम किया। दंगल के बाद सुहानी के पास कई फिल्मों के ऑफर आए, लेकिन उन्होंने एक्टिंग से ब्रेक लेने का फैसला किया। इसके पीछे का कारण ये था कि वो सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान देना चाहती थी। अपने पुराने इंटरव्यू में सुहानी ने बताया था कि पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में लौटने का प्लान किया। पढ़ाई के लिए उन्होंने सोशल मीडिया से भी दूरी बना रखी थी। आपको बता दें कि उनके निधन का कारण उनके पूरे शरीर में फ्लूइड जमा होना बताया जा रहा है। कुछ समय पहले सुहानी का एक्सीडेंट हो गया था, जिससे उनके पैर में फ्रैक्चर हो गया था। इलाज के दौरान उन्होंने जो दवाएं ली उससे उन्हें रिएक्शन हो गया था और धीरे-धीरे उनके शरीर में लिक्विड पदार्थ जमा होने लगा। वो काफी समय से दिल्ली के AIIMS अस्पताल में भर्ती थी।